सबसे पहले बात करते हैं आने वाले साल यानी दो हज़ार इक्कीस के बारे में। तो ये साल हमारे देश के लिए और संपूर्ण विश्व के लिए कैसा होने वाला है दो हज़ार इक्कीस?
नमस्कार दर्शकों को एक बार फिर <clears throat> मैं स्वागत करता हूं। जिस तरह से दो हज़ार बीस गया, आपने देखा कि हर व्यक्ति व्याकुल हो गया, हर व्यक्ति बीमार हो गया, चाहे वो शारीरिक तौर पर नहीं मानसिक तौर पर बीमार हो गया।
जी जी
मगर यहाँ पर आपने बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल किया है कि दो हज़ार इक्कीस कैसा होगा, क्योंकि लोग पूरी दुनिया दो हज़ार इक्कीस के ऊपर अपना नजर गाड़ कर बैठी हुई है।
जी जी
और अगर हम दो हज़ार इक्कीस नए वर्ष की बात करें तो अंग्रेजी न्यू ईयर हम लोग इसको बोलते हैं। This is a new year of western world. हम लोग जो है वैदिक न्यू वर्ष या हिंदू न्यू वर्ष जो है वो तेरह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को शुरू होता है, मगर क्योंकि पूरी दुनिया मनाती है इसके लिए हमने इसका भी विश्लेषण किया।
जी जी।
हिंदू पंचांग के मुताबिक, क्योंकि यहां पर भी हम इकतीस तारीख की रात का मुहूर्त लेंगे, दिन गुरुवार, पौष मास, द्वितीय पक्ष, पुष्य नक्षत्र, कन्या लगन में इसका आरंभ हो रहा है।
जी। जी।
तो कन्या लगन के जो स्वामी हैं वो बुध हैं। वो बुध इस वक्त जो बुध हैं वो अपने शत्रु गुरु की राशि में, धनु राशि में सूर्य के साथ बैठे हुए हैं।
जी।
देखिए, मिला जुला साल रहेगा। नए साल की बधाई देने की बजाय मैं ये कहूंगा लोगों को कि हाथ धोइए और साथ में डिस्टेंस रखिए। अभी तक कोरोना जो है वो खत्म नहीं हुआ है। हाँ, डेफिनेटली नए साल के तीन महीने के बाद, क्योंकि पिछले साल का जो स्वामी था वो बुध और चंद्रमा था। जो लोग ज्योतिष के ज्ञाता हैं वो बात समझते हैं कि जब बुध और चंद्रमा, यानी बुध राजा था, मंत्री चंद्रमा था।
जी जी।
जो लोग ज्योतिष के ज्ञाता हैं, थोड़ा सा भी ज्ञान रखते हैं, बुध और चंद्रमा जब भी इकट्ठा होता है तो डेफिनेटली रेस्टलेस होती है। और जब दो हज़ार बीस फरवरी में शनि ने मकर राशि में, दो हज़ार पंद्रह दो जनवरी में शनि ने मकर राशि में प्रवेश किया बीस तारीख को, बीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बीस को, तो डेफिनेटली एक हंगामा हो गया।
जी।
आप अठारह सौ सत्तावन की बात कर लीजिए, वायरस आया। उन्नीस सौ सोलह की बात कर लीजिए, तभी वायरस आया। उन्नीस सौ बयालीस की बात कर, जब जब शनि मकर राशि में आए या तो विश्व युद्ध हुआ या फिर कहीं ना कहीं कोई ना कोई तकलीफ आई, आर्थिक मंदी का दौर आया। हम चाइना को आरोप करते हैं, उस वक्त तो कोई प्लेन भी नहीं चलते थे, चाइना को आरोप करते हैं। मैं तो कहता हूं कि चाइना से भी निकला हो तो भी इसने पूरे विश्व को हिला कर रख दिया। यहां पर एक बात समझ लेनी बहुत जरूरी है कि उन्नीस सौ सोलह सत्रह में वर्ल्ड वार हुआ, उसी उसी वक्त प्लेग आई।
हम्म
उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ बयालीस से सैंतालीस तक, यानी तभी भी जो वर्ल्ड वार टू हुआ, हिटलर की लड़ाई हुई, उस वक्त भी जो है शनि मकर राशि में था।
जी
जब जब शनि मकर राशि में आता है तो कहते हैं कि न्याय दिलाता है, पापियों को दंड देता है।
जी।
इसलिए दो हज़ार इक्कीस की बात करें तो दो हज़ार इक्कीस के फरवरी मार्च मार्च यानी तेरह अप्रैल तक, क्योंकि इस पिछले साल का जो राजा बुध और चंद्रमा साथ में प्रमादी संवत था, संवत्सर बोलते हैं हिंदू धर्म के एक, एक बरस को संवत्सर बोलते हैं हम। तो दो हज़ार इक्कीस जो होगा उसमें तेरह अप्रैल से प्रमादी यानी खत्म हो जाएगा और आनंद संवत्सर शुरू होगा, जिससे कि डेफिनेटली आनंदमय वातावरण बनेंगे। मगर अप्रैल तक आपको बहुत ध्यान रखना है, किसी ना किसी तरह की मुसीबत वापस खड़ी हो सकती है। जैसे आपने देखा यू के में एक और वायरस नया बोलते हैं आ गया, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ समस्याएं जो हैं तेरह अप्रैल तक खड़ी होती हुई दिखाई देती हैं।
जी।
इसलिए हाथ धोइए, डिस्टेंस रखिए, अपनी सुरक्षा का ध्यान रखिए।